Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम लोग तीन क्वेश्चंस करने वाले हैं जो कि बहुत ही बेसिक क्वेश्चंस हैं और uh, इससे आपको कॉन्सेप्ट्स और जो भी फॉर्मूले इंपॉर्टेंट हैं वो आपको सीखने को मिलेगा। तो आप वीडियो को ज़रूर एंड तक देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। तो अभी के टाइम में I think कि एग्ज़ाम्स आपके काफ़ी क्लोज़ आ रहे हैं, तो क्वेश्चंस के फॉर्म में ही लर्न करना सही रहेगा अकॉर्डिंग टू मी। तो आप वीडियो को एंड तक देखिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास है, a charged ball B hangs from a silk thread S. तो एक बॉल जो है हैंग कर रही है, सिल्क थ्रेड से कनेक्टेड है, which makes an angle theta with a large charged conducting sheet, और जो कि पी एक शीट है, बहुत ही लार्ज कंडक्टिंग शीट है, तो इन्फानाइट प्लेट आप मान सकते हो इसको। The charge, the surface charge density of the sheet is proportional to, किसके प्रोपोर्शनल होगा, ठीक है। तो ये प्लेट भी चार्ज्ड है और आपका जो सामने क्यू चार्ज हैंग कर रहा है, तो बी पे, यहाँ पे क्यू क्वेश्चन में मेंशन नहीं है, तो हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं, ये जो क्यू है ये क्यू चार्ज हैंग कर रही है, ठीक है। तो इसके एफ बी डी को हम बनाएंगे सिंपली, और हम लोगों को जो है, जो सरफेस चार्ज डेंसिटी है सिग्मा, वो बताना है वो किसके प्रोपोर्शनल है, cos theta, tan theta, cot theta, sine theta. तो हम लोग यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे इजीली, एफ बी डी बनाएंगे हम लोग सबसे पहले। तो हमारे पास जो फिगर है उस हिसाब से हम बना देंगे, ये प्लस चार्ज है, प्लस चार्ज है, प्लस चार्ज है, प्लस चार्ज है, रफ में बना रहा हूँ। और ये बॉल जो हैंग कर रही है, ठीक है, और यहाँ पे थीटा एंगल बन रहा है। तो यहाँ पे मैं फोर्सेस को शो कर देता हूँ, क्या फोर्सेस लग रहे होंगे। तो ये एंगल थीटा जो बन रहा है, तो यहाँ पे एक टेंशन आ रहा होगा टी, ठीक है। अब इसको हम यहाँ पे कंपोनेंट्स में तोड़ लेंगे फोर्सेस को। ये जो प्लेट चार्ज्ड है, ठीक है, ये प्लेट, प्लेट चार्ज है, तो मान लेते हैं इसकी सरफेस चार्ज डेंसिटी सिग्मा है, तो ये फील्ड कितना प्रोड्यूस कर रही होगी, फील्ड प्रोड्यूस कर रही होती है सिग्मा बाई एप्सिलॉन not, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट फार्मूला है, आप देख लो। जो चार्ज प्लेट होती है, वेरी लार्ज चार्ज प्लेट, उसके लिए, उसके कारण जो फील्ड आता है वो आता है surface charge density by epsilon naught, ठीक है। अब ये हैंग कर रहा है तो ये इसको क्या करेगा, रिपेल करेगा, तो इसके कारण इसमें, इस स्ट्रिंग में टेंशन आएगा टी, ठीक है। जब ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी क्या होगा आपका, थीटा होगा, ठीक है। जब ये एंगल थीटा होगा तब आप इसको कंपोनेंट्स में तोड़ लोगे सिंपली। इसको कंपोनेंट्स में तोड़ोगे तो ये एंगल ये, ये कंपोनेंट हो जाएगा टी कॉस थीटा आपका, ठीक है, और ये वाला कंपोनेंट आपका बन जाएगा व्हाट, टी साइन थीटा, ये कंपोनेंट हो गया, ठीक है। और इस कंपोनेंट की हम बात कर लें तो ये आपका सिंपली क्या हो जाएगा, इसका वेट हो जाएगा एम जी, डाउनवर्ड एक्ट करेगा जो कि, और यहाँ पे एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लग जाएगा कूलम्ब्स लॉ के अकॉर्डिंग। अगर ये इलेक्ट्रिक फील्ड ई लगा रहा है और इस, इस पे इस चार्ज का मैग्नीट्यूड की है क्यू है, तो इस पे फोर्स लगेगा क्यू ई। अब देखो हम लोगों को क्या करना है, इक्विलिब्रियम में होगा आ, ये जो आपका बॉल हैंग कर रहा है, तो इक्विलिब्रियम ऑफ फोर्सेस हम लोग को लगाना पड़ेगा। आ, जो आपका एफ एक्स होगा, नेट एफ एक्स वो ज़ीरो होगा, नेट एफ वाई आपका ज़ीरो होगा। तो हम लोग यहाँ पे इक्वेशन लिख सकते हैं, हम लोग यहाँ इक्वेशन लिख सकते हैं, ये हो जाएगा आपका, पहले हम लोग लिखते हैं एक्स के लिए लिखते हैं, तो एक्स के लिए हम लोग लिख सकते हैं कि T sine theta is equal to F is equal to Q E, ठीक है। और मैंने आपको बताया यहाँ पे ई की वैल्यू कितनी है, सिग्मा बाई एप्सिलॉन not, तो सिग्मा बाई एप्सिलॉन not आप इसको लिख सकते हो, ये क्या हो जाएगा Q into sigma by epsilon naught, ठीक है। हमारे पास टी साइन थीटा की वैल्यू आ गई। सिमिलरली हम लोग टी कॉस थीटा की वैल्यू भी निकाल सकते हैं। वाई डायरेक्शन में जब हम लोग इक्वेट करेंगे फोर्सेस को, तो T cos theta will be equal to M G, T cos theta will be equal to M G. अब हम लोग क्या करेंगे, ये जो हमारा इक्वेशन बना, ये, ये इक्वेशन और ये इक्वेशन दोनों को हम लोग क्या कर देंगे, डिवाइड कर लेते हैं। तो जब हम डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आएगा, after dividing we get, uh, T T cancel हो जाएगा आपको, sine theta by cos theta, you will get tan theta and that will be equal to what, it will be equal to Q sigma by epsilon naught M G. तो हम लोगों को पूछा था कि सरफेस चार्ज डेंसिटी की क्या वेरिएशन होगी, वो किस पे डिपेंड करेगा। तो आप यहाँ पे सिग्मा देख सकते हो, टैन थीटा आप देख सकते हो। तो सिग्मा जो है आपका Q is your constant, sigma is, sigma naught is, uh, epsilon naught is constant and M G is constant. तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि थीटा जो होगा वो किस पे डिपेंड कर रहा है, वो प्रोपोर्शनल हो रहा है टैन थीटा के। तो ये रहा हमारा आंसर। सिंपल सा क्वेश्चन था।
tan theta हमारा आंसर हो जाता है। अब हम लोग, आ, आप इसको नोट करते चलोगे तो आपके लिए बहुत ही, आपने यहाँ पे क्या-क्या सीखा आप देख सकते हो कि जो आपका प्लेट है ये, इस प्लेट के कारण जो फील्ड होगा, इस प्लेट के कारण जो फील्ड होगा इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है, वो कितना होगा। तो ई इज इक्वल टू आप देख लोगे यहाँ पे सिग्मा बाई एप्सिलॉन not, ये आपने सीखा, ठीक है। फोर्सेस को हम कैसे इक्वेट करते हैं ये तो बेसिक सा था, ठीक है। तो वही चीज़ अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा सामने कि four charges equal to minus Q are placed at the four corners of a square and a charge Q is at its center. If the system is in equilibrium, the value of Q. Simple सा ये भी एक क्वेश्चन है। तो हम लोग एक रफ स्केच बना लेते हैं। सबसे पहले रफ स्केच हम बना लेते हैं। तो एक स्क्वायर बना है, ठीक है, स्क्वायर हमने बनाया। स्क्वायर पे हम लोगों को सारे पे माइनस क्यू माइनस क्यू रखा गया है, माइनस क्यू माइनस क्यू रखा गया है। पहले हम लोग इसको डायगोनल्स को ड्रॉ कर लेते हैं। तो माइनस क्यू रखा गया, तो माइनस क्यू मैं रख देता हूँ सब जगह, minus Q minus Q minus Q minus Q, ठीक है, माइनस क्यू डाल दिया मैंने। अब आप देख सकते हो यहाँ पे सेंटर पे भी एक चार्ज है, that is छोटा क्यू, बट it's plus छोटा क्यू। हम लोगों को यहाँ पे, अ, सिंपल सा एक मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ कि जैसे अगर हम लोग ये माइनस इस चार्ज को देखें, माइनस क्यू माइनस क्यू को देखें और इस छोटे क्यू को देखें, तो ये माइनस क्यू है, माइनस क्यू है और ये प्लस क्यू है। तो आप देखोगे जब भी प्लस क्यू पे, तो प्लस क्यू पे अगर आप दोनों साइड से देखोगे तो ये एक दूसरे को क्या करेंगे, ऑपोजिट साइंस के हैं, ये दोनों अट्रैक्ट करेंगे। तो इधर से भी अट्रैक्शन बराबर और इधर से भी अट्रैक्शन बराबर और इधर से भी अट्रैक्शन बराबर हो रहा है, ठीक है। तो ये इक्विलिब्रियम में आपका रहेगा, ठीक है। तो इसी लेकिन हम लोग इसीलिए हम लोग इसकी इक्विलिब्रियम को चेक नहीं करके एक जो कॉर्नर पे आपका जो चार्ज रखा हुआ है उसके इक्विलिब्रियम को हम लोग चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो चेक करने के लिए हम लोग यहाँ पे फोर्सेस देखते हैं कि फोर्सेस क्या-क्या आ रहे हैं। फोर्सेस देखिए, जैसे अगर मैं इस वाले की बात करूँ तो इस वाले पॉइंट पर अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो फोर्स होगा आपका फोर्स होगा आपका इस चार्ज, इस चार्ज के कारण, इस चार्ज के कारण और इस चार्ज के कारण हम लोग यहाँ पे डिनोट करते हैं, ठीक है। और जो डायगोनली ऑपोजिट चार्ज है इसके कारण भी देखते हैं, और ये भी डायगोनल के हाफ लेंथ पे ये जो चार्ज है इसके कारण भी हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पे हम लोग इसका एफ बी डी बना लेंगे सिंपली। तो नीचे वाला जो चार्ज है, ये नीचे वाला जो चार्ज है इसके कारण जो फोर्स होगा, इसके कारण जो फोर्स होगा वो ऊपर की तरफ होगा, और इस वाले चार्ज के कारण जो होगा वो इस डायरेक्शन में होगा, दोनों 90 डिग्री पे होंगे। और इस वाले के कारण जो फोर्स होगा वो इस डायरेक्शन में होगा, ठीक है। और इस वाले के कारण जो फोर्स होगा वो this will, वो इस डायरेक्शन में होगा, ठीक है। तो ये तीनों फोर्सेस जो हैं, सपोज इसको हम लोग वन बोल देते हैं, इसको टू बोल देते हैं, इसको थ्री बोल देते हैं। तो जो एफ वन होगा और जो एफ टू होगा वो तो बराबर होगा, ठीक है, क्योंकि इक्वल मैग्नीट्यूड का है दोनों चार्ज, और डिस्टेंस भी दोनों का क्या है, सेम है, ठीक है। तो हम लोग एफ वन और एफ टू लिख लेते हैं, क्या होगा एफ वन और एफ टू जब हम लोग लिखेंगे, एफ वन और एफ टू को हम लोग लिख लेते हैं, तो F one is equal to F two, और वो हो जाएगा किसके बराबर, K Q square divide by A square, ठीक है, सिंपल हो जाएगा। और ये वाला जो फोर्स हो गया मतलब एफ थ्री, तो एफ थ्री भी हम लोग लिख लेते हैं कि एफ थ्री क्या हो जाएगा आपका, एफ थ्री आपका हो जाएगा K Q square divided by distance आपका क्या हो जाएगा, हो जाएगा रूट टू ए स्क्वायर, ठीक है। अब जो हमारा स्मॉल क्यू है इसका फोर्स क्या हो जाएगा, इसको भी हम लोग लिख लेते हैं, और ये हो जाएगा, चलो से इसको हम लोग एफ फोर बोल लेते हैं, यहाँ पे फोर है, एफ फोर जो है हम लोग लिखेंगे तो ये हो जाएगा K capital Q into small root two A by two का स्क्वायर, ठीक है। तो हम लोगों को अब क्या करना है यहाँ पे सिंपली, ये जो आपका फोर्स है F one F two, F one F two जो फोर्स हो गया आपका, एफ वन एफ टू जो फोर्स है और एफ थ्री है, ठीक है, इसका जो रिजल्टेंट होगा उसको हम लोगों को क्या करना है, एफ फोर से इक्वेट कर देना है, ठीक है। क्या समझे आप लोग कि हमारा जो एफ फोर है, क्योंकि वो is an it's an opposite direction, ठीक है, और जो भी फोर्सेस आपके आ रहे हैं, क्योंकि ये एक अट्रैक्टिव फोर्स है, और जो भी F, F one, F two और एफ थ्री आ रहे हैं वो रेफ रिपल्सिव है, ठीक है, वो रिपल्सिव इन नेचर है, तो इन तीनों का रिजल्टेंट हम निकालेंगे, उसको एफ फोर से इक्वेट कर देंगे, ठीक है, एफ फोर से इक्वेट कर देंगे। तो चलिए हम लोग इक्वेट करते हैं इसको। तो इसको हम लोग कैसे सॉल्व कर सकते हैं, यहाँ पे एफ फोर को हम लोगों को इक्वेट करना है किससे, हम लोगों को इक्वेट करना है एफ ऑफ थ्री प्लस ये आपका हो जाएगा मैग्नीट्यूड, यहाँ पे एफ वन एफ टू की इक्वल है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है आपको, इक्वल है बिल्कुल, क्योंकि चार्ज और आपका क्या है, चार्ज और डिस्टेंस जो है दोनों सेम है, तो आप फोर्स की वैल्यू लिखोगे तो वो भी सेम आएगी आपको, ठीक है। तो हम लोग इसको जब सॉल्व करेंगे तो इसको हम लोग सबसे पहले कंपोनेंट ले लेते हैं। तो जैसे क्योंकि दो फोर्सेज है 90 पे, तो उसका जब हम लोग रिजल्टेंट निकालते हैं तो वो क्या आता है, रूट टू। अब यहाँ पे एफ ऑफ टू ले लो या एफ ऑफ वन ले लो, दोनों बात बराबर है, ठीक है। इसको हम लोग को इससे इक्वेट करना है। तो एफ फोर की वैल्यू हम लोगों ने क्या निकाली है, एफ फोर की वैल्यू हम लोगों ने निकाली है कि क्यू बाई, जब इसको आप सॉल्व करोगे तो ये क्या है, root two by A by two का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा ए बाई रूट टू का होल स्क्वायर। तो टू आपका क्या आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा और नीचे आ जाएगा आपको टू ऊपर आ जाएगा और नीचे रहेगा आपका ए स्क्वायर। और इसको हम लोग इक्वेट कर देंगे किससे, ये हो जाएगा आपका एफ ऑफ थ्री क्या है आपका, एफ थ्री क्या है आपका, एफ थ्री जो है आपने निकाला है ये के क्यू स्क्वायर बाई ये हो जाएगा टू ए स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा आपका, यहाँ पर रूट टू लिखना है आपको, root two K Q square by A square. Now just you have to solve this. तो आप यहाँ से लिख सक देख सकते हो कि A square A square gone, ठीक है, के गॉन के गॉन के गॉन और एक एक क्यू भी आप गया, तो आपका यहाँ पे बचता क्या है, तो आप यहाँ लिख सकते हो इसको सॉल्व करने के बाद ये आएगा आपका, ये हो जाएगा आपका two Q is equal to capital Q by two plus root two Q. हम लोगों को स्मॉल क्यू निकालना है, तो जब स्मॉल क्यू जब आप निकालोगे तो small Q will be equal to Q by four, Q by four plus root two by two Q यहाँ से आप कुछ कॉमन वगैरह ले सकते हो। कॉमन वगैरह जब हम लोग लेंगे तो क्यू बाई फोर हम कॉमन लेंगे जब, तो ये हो जाएगा one plus two root two, और यही हमारा आंसर है। आप इसको मैच कर सकते हो आपके गिवन ऑप्शन से। तो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है ये भी। तो the electric field due to a uniformly distributed sphere of radius R has a function as a function of the distance from the centre of, ठीक है। तो अगर हम लोग एक इसके वेरिएशन को देखें फील्ड के, आपका यूनिफॉर्मली चार्ज स्फीयर है जिसका रेडियस क्या है आपका आर है, ठीक है। तो देखो यूनिफॉर्मली चार्ज स्फीयर के अंदर जो है, यूनिफॉर्मली चार्ज स्फीयर के अंदर जो फील्ड का जो वेरिएशन होता है, इनसाइड की अगर मैं बात करूं, इनसाइड की अगर बात करूं तो फील्ड जो है प्रोपोर्शनल होता है रेडियस के, मतलब डिस्टेंस के, ठीक है, अंदर वाले डिस्टेंस सेंटर से जो आप देखोगे। लेकिन अगर जैसे ही आप आउटसाइड देखोगे, जैसे फील्ड की वेरिएशन होती है normally one by R square से वेरी करता है। तो आप ट्रेंड, आप इसका, आप इसका ट्रेंड देख सकते हो, आप इसका ग्राफ देख सकते हो क्या होगा, क्योंकि शुरू में क्या है ये एक लीनियर वेरिएशन शो कर रहा है, बाद में आपका वन बाई are square से वेरी कर रहा है, ठीक है। तो आप इसका ग्राफ को सिंपली प्लॉट कर सकते हो, ग्राफ को सिंपली प्लॉट कर सकते हो, क्योंकि आपको इनसाइड मैंने क्या बताया, लीनियर वेरिएशन है, तो लीनियर वेरिएशन है, लीनियर वेरिएशन ऐसे होगा, ठीक है। उसके बाद आपका क्या होगा, लीनियर वेरिएशन ये हो गया, उसके बाद आउटसाइड में आपका वेरिएशन है वन बाई are square का, तो it will be like this, ठीक है, ये वेरिएशन हो जाएगा आप। तो आप इसका ट्रेंड देख सकते हो, ये यहाँ पे डिस्टेंस क्या हो जाएगा आपका आर हो जाएगा, जैसे ही आप आर के आगे बढ़ोगे, और ये आपका फील्ड का एक्सिस हो गया, ठीक है। तो आप ऑप्शन यहाँ पे देख सकते हो, सिंपल सा, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन था। ऑप्शन बी आपका मैच कर जाता है, ऑप्शन बी आपका मैच कर जाता है, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा वीडियो को। अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, और नोटबुक में आप इसको नोट करते चलो। बहुत ही छोटे-छोटे क्रिस्प कॉन्सेप्ट्स और क्वेश्चन के थ्रू मैंने बताने की कोशिश की है, फॉर्मूले भी। तो आप इसको बार बार आपको देखने की ज़रूरत नहीं है, नोट्स आप बना रहे हो उसको रिवाइज़ करते चलो। और मैं डेली वीडियोस आप लोगों के लिए निकालता रहूँगा, बहुत ही हेल्पफुल होगा आपके लिए। तो नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही मिलते हैं हम लोग, तब तक के लिए बाय, बेस्ट ऑफ लक।